जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मैं अजीत फौजी Sungarpuriya Om sports academy Tosham से आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं वो भारतीय सेना की आधुनिक सेना है और भारतीय सेना की जो एक सबसे बड़ा दस्ता है, जो भारतीय सेना का आन बान शान जिसको बोलते हैं वो है। ये जो है पैरा जो para regiment बोलते हैं जिसको Parachute Regiment Centre Bangalore इस भर्ती को करेगा। ये जो भर्ती है पूरे भारत के लिए, सभी जातियों के लिए, जिन बच्चों के पास रिलेशन है, रिलेशन सर्टिफिकेट है, और ये सिर्फ जीडी की भर्ती है, जिसकी की उम्र आपको बता दें साढ़े सत्रह से इक्कीस साल है। जिन बच्चों के पास भी ये दस्तावेज हैं, पूरे डॉक्यूमेंट भर्ती देखने वाले दस्तावेज हैं, तो वो भाई यहाँ पर जो बेंगलोर सेंटर में पैरा रज, Parachute Regiment Centre है, इसके अंदर पहुँच सकते हैं। यहाँ पर ओनली जीडी ट्रेड की भर्ती होगी और 15 दिसंबर 2020 को रिपोर्ट करनी इन बच्चों को यहाँ पर अपने सभी दस्तावेज कंप्लीट डॉक्यूमेंट लेकर। उसके बाद इसके अंदर आपको बता दें जो अदर रेजिमेंट के चांस हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि इसका जो फिजिकल है वो हर कोई नहीं कर पाता। दोस्तों, ये जो मैं बताया ना आपको, ये भारतीय सेना की आन बान शान है। इसका जो बहुत ज़्यादा फिजिकल स्टेमिना चाहिए जिन बच्चों के पास भी है, और ये सारे भारत के लिए ये भर्ती है। उसके बाद आपको बता दें कि इसमें डीएससी, जिनके पिताजी किसी भी सेंटर से रिटायर होकर डीएससी ज्वाइन कर लेते हैं और वहां से रिलेशन सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं, तो इसमें डीएससी का जो है वो नहीं चलेगा रिलेशन। तो आपको जिनके पिताजी जिस रिकॉर्ड से हैं उसी रिकॉर्ड का रिलेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद ऑनलाइन की भी कोई झंझट नहीं है, यहाँ पर आप बिना ऑनलाइन के भी जा सकते हैं, यहाँ पर ऑनलाइन की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ट्रेड ओनली जीडी की भर्ती है दोस्तों यहाँ पर। और जो आपको बता दें कि ये बेंगलोर में भर्ती होएगी, Parachute Regiment Centre के द्वारा की जाएगी। इसमें सारे सेंटरों के जो रिलेशन हैं वो अलाउ हैं, अदर अलाउ हैं इसके अंदर। उसके बाद हम आगे बात करेंगे इसके फिजिकल के बारे में और साथ में डेमो के साथ दिखाएंगे आपको। उससे पहले हम थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल से बात कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि इसके जो Parachute Regiment Centre Bangalore है, इसका एक जो है सेंटर अपना आगरा के अंदर भी है, जो कि पैरा ड्रॉप करवाता है भारतीय वायुसेना के साथ मिलकर। जो पैरा ट्रूपर होते हैं जो ऊपर से ड्रॉप करते हैं, वो जो उनको भी ड्रॉपिंग करवाता है ये अपना, ठीक है, पैराट्रूपर को जो जंप लगाते हैं। ये जो पैरा एसएफ है ये स्पेशल फोर्सेज जो बोलते हैं, एसएफ का मतलब स्पेशल फोर्सेज, जो इसके अंदर पैरा से लिए जाते हैं स्पेशल फोर्स में। तीन चार महीने की हार्ड ट्रेनिंग या कोर्स करने के बाद इसमें लाइफ टाइम के लिए पैरा एस एसएफ में शामिल हो जाते हैं। वो कंधे के ऊपर पैरा लगाते हैं, उससे नीचे स्पेशल फोर्स लाल बैच में लिखा रहता है उनके, और ये इनको अलग से अलाउंस और बेनिफिट मिलते हैं। इनकी जो ड्रेस है वो आपको बता दें कि जो मैरून कलर की इनकी कैप है लाल कलर की, और बलिदान का बैच लगाते हैं। उसके अलावा जो जिन्होंने ड्रॉप कर लिया है, जिन्होंने जो पैराट्रूपर ने, उनको भी साथ में चिड़िया लगती है कंधे के इधर ऊपर, अपनी छाती के ऊपर बैच लगता है चिड़िया का, जिन्होंने ड्रॉप किया हुआ है, जो ऊपर से छलांग लगाई है हवाई जहाज से, उन बच्चों को। उसके अलावा इसमें अदर के बहुत ज़्यादा चांस हैं दोस्तों। इसका फिजिकल बहुत हार्ड है, हार्ड ट्रेनिंग के बाद बनते हैं। इनकी ट्रेनिंग तीन चार महीने की हार्ड ट्रेनिंग के बाद स्पेशल फोर्सेज में आते हैं, और ये भारतीय वायु भारतीय सेना की जो है ना आधुनिक फोर्स में आता है। इनका जो काम बता दें आपको, हमले का मुंह तोड़ जवाब देना, घात लगाकर हमला करना, सर्जिकल स्ट्राइक करना। उसके अलावा जो अभी हमारे स्टिंग ऑपरेशन होते हैं और जो हाईजैक प्लेन वगैरह हो जाते हैं, उनके लिए भी ये जो मुश्किल से मुश्किल काम करने का इनके अंदर मादा होता है दोस्तों। एनएसजी और इनमें समानता ये होती है कि एनएसजी के अंदर जो है army plus paramilitary forces मिलकर काम करती हैं, जो कि तीन से पाँच साल के लिए यहाँ पर आते हैं कोर्सेज करने के बाद में, जो एनएसजी का कोर्स करने के बाद। लेकिन जो स्पेशल फोर्सेज होती हैं वो लाइफ टाइम के लिए होते हैं, जब तक ये फिजिकल फिट होते हैं उसके तक तब तक इनको यहाँ पर रखते हैं। और इनके जो है ना अलग से बेनिफिट होते हैं, इनको अलग से अलाउंसेज मिलते हैं, बढ़िया ड्रेस होती है इनकी, जो सबसे टॉप ड्रेस में आती है इंडियन army की, भारतीय सेना की, और ये आधुनिक फोर्स में आती है। सबसे पहले कोई भी ऐसी चीज़ के लिए इनको याद किया जाता है, हर चीज़ के लिए सबसे टॉप फोर्सेज में आता है ये दोस्तों। तो अब बात करते हैं इनके फिजिकल के बारे में, जो इनका क्या क्या फिजिकल होता है, आप डेमो के साथ देखें। आप देख सकते हैं कि ये यूएचक्यू इनरोलमेंट है, यूनिट हेडक्वार्टर कोटा की भर्ती है। और ये जितने भी मेरे भाई एक्स सर्विसमैन हैं या सर्विसमैन हैं, जिनका भाई या फादर जो भी सर्विस में है या रिटायरमेंट हो चुके हैं, उनके बच्चे ये स्पेशल भर्ती देख सकते हैं, जो कि भर्ती आपको बता दिया 15 दिसंबर 2020 से शुरू होगी। और ये इनको जीरो छः सौ हाउस पंद्रह दिसंबर को रिपोर्ट करनी है para regiment सेंटर के अंदर, जो कि गेट नंबर वन है इनका बेंगलोर में, वहाँ पर रिपोर्ट करनी इन बच्चों को। उसके बाद वैकेंसी वगैरह सब के लिए वो नहीं बता रखा कि भाई भाई पहले से डिक्लेयर नहीं कर रखी कितनी वैकेंसियाँ, बाकी वैकेंसियाँ अच्छी होंगी। जो भी मेरे भाई हैं सबके लिए हैं ये वैकेंसियाँ।
जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट के बारे में बात करें तो इसमें जो दौड़ है वो 1600 मीटर की नहीं होती दोस्तों, इसमें 5 किलोमीटर की दौड़ होती है, जिसके लिए टाइमिंग 20 मिनट रखा गया है। याद रखना दोस्तों, इसके लिए जो टाइमिंग है वो 20 मिनट रखा गया है और उसके लिए मार्क हैं वो 60 दिए जाएंगे आपको, 60 मार्क मिलेंगे आपको जो 20 मिनट में क्लियर कर लेगा। इसमें और कोई खाना नहीं है, सिर्फ 20 मिनट में दौड़ क्लियर करनी है। उसके बाद चिनअप, चिनअप को दूसरा नाम हम बिम भी कह सकते हैं दोस्तों। इसको जो बिम होती है वो अपने और भर्ती में 10 लगानी पड़ती है। बिम में क्या होता है, जो अपना फट्टा होता है वो 6 इंच का होता है, उसमें नीचे वाले सिरे पर निपल टच करते हैं बिम के अंदर। लेकिन चिनअप का मतलब है कि जो फट्टे के ऊपर वाले हिस्से पर, ऊपर वाले हिस्से पर आपकी जो चिन माने ठोडी होती है, जो आपकी ठोडी है वो उसको टच करे, ये होता है जो चिनअप। इसको आप डेमो के तौर पर हमारे इसमें देख सकते हैं। ये देखिए किस प्रकार से बच्चे ने ठोडी को टच किया है। तो इस प्रकार से ये आपको बीम लगानी है। यहाँ पर ये बीम के जो है 14 बीम लगानी है आपको, 14 से कम लगाओगे तो आप फेल हो, इससे ऊपर लगा सकते हो, कम नहीं। और इसके लिए आपको 40 मार्क दिए जाएंगे। इस प्रकार से 100 नंबर का आपका ये फिजिकल यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है, लेकिन इसके हिस्से और भी हैं। उसके बाद इनके आपको नंबर नहीं दिए जाएंगे। इसके अलावा आप देख सकते हैं किस प्रकार से पुशअप लगानी है। जो पुशअप है वो दोस्तों 40 लगानी है 1 मिनट में, और ये फटाफट लगानी है। आप अपने हाथों को साइड में अपने थोड़ा खोल लें, बॉडी को पैरेलल कर लें और ये फटाफट अपना बॉडी पैरेलल करने के बाद इस प्रकार से लगाएं। ये आप देख सकते हैं डेमो के अंदर किस प्रकार से बच्चे लगा रहे हैं। आप ऐसे लगानी है दोस्तों ये, तो ध्यान रखें पुशअप लगानी है। उसके बाद आप बात करते हैं सिटअप की। सिटअप आपको पता ही है कि अपने हाथ जो हैं दोनों पीछे लॉक कीजिए और ये 80 लगानी है, 2 मिनट आपके पास टाइमिंग है। ये क्वालिफाई है, सिर्फ इनके मार्क नहीं है, लेकिन आपको ये इतनी चीज लगानी पड़ेगी। ये देखो किस प्रकार से पैरों को आप बेंड कर सकते हैं, पैरों को घुटनों को मिलाकर रखें, हाथ को पीछे लॉक करके रखें और इस प्रकार से आप सिटअप लगा सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं जो 5 मीटर शटल है, ये क्या होता है दोस्तों, 5 मीटर का ग्राउंड होता है जिसके दोनों तरफ लाइन लगी हुई होती हैं और हाथ अपोजिट टच करना होता है। 1 मिनट का आपको टाइम दिया जाता है, इसके अंदर 17 बार आपको टच करना होता है। जब आप दूसरी तरफ जाते हो तो दूसरा हाथ टच करना होता है लाइन पर, और इस तरफ आते हो तो दूसरा हाथ टच करना होता है। मुंह एक ही डायरेक्शन में कर कर आप भाग सकते हो 17 बार। तो इस प्रकार से आपको 1 मिनट में 17 बार करने से आप क्वालिफाई कर जाओगे। तो इस प्रकार से ये हार्ड फिजिकल के बाद में आपका फिजिकल पूरा हो जाता है दोस्तों। फिजिकल होने के बाद में आपका मेडिकल होएगा और मेडिकल होने के बाद में आपका जो रिटर्न एग्जाम है वो रिटर्न एग्जाम होएगा। और आपको बता दें, अगर आपके पास एनसीसी है, एनसीसी सी का सर्टिफिकेट है तो आपका, अ, जीडी के अंदर टेस्ट नहीं होता। आपको पता ही है ट्रेडमैन और जीडी में टेस्ट नहीं होता।
अगर आपके पास एनसीसी नहीं है, ए या बी है, तो आपको ए के पाँच नंबर और बी के दस नंबर मिलते हैं। अगर आपके पास ये कोई भी चीज़ नहीं है तो आप अपने टेस्ट की तैयारी करें। आपको उनतीस जनवरी को आपको एडमिट कार्ड इशू कर दिए जाएंगे और उसके बाद आपको इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को आपका जो कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो कंडक्ट किया जाएगा। उसके दस पंद्रह दिन के बाद आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा और रिजल्ट आने के बाद आपको फ़ोन आ जाएगा या आपको पास लेटर आ जाएगा। आप अपने डॉक्यूमेंट लेकर सेंटर में रिपोर्ट कर सकते हैं ट्रेनिंग के लिए। इस प्रकार से ये दोस्तों पूरा फॉर्मेट आपको बता दिया गया है। अगर फिर भी हमारे इस बताए गए सुझाव में आपको समझ में नहीं आई तो हमारा जो थंबनेल के ऊपर नंबर है, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। और जिस भाई को भी समझ में नहीं आया तो हमें बता देना। बाकी हमारे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक रहता है, आप हमारे डिस्क्रिप्शन से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और पूरा प्रोग्राम शेड्यूल वगैरह देख सकते हैं। इस प्रकार से प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की भर्ती की इन्फॉर्मेशन से आपको अवगत कराया जा सके। जय हिंद दोस्तों, आपका दोस्त अजीत फौजी।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।